ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे Vastu Gyan Ganga यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको suryagrahan से संबंधित जानकारी दूंगा। दोस्तों, suryagrahan भारत के अंदर है या नहीं है, कौन-कौन सी राशियों पर इसका प्रभाव रहने वाला है, साथ ही कौन से उपाय आपको करने हैं जिससे आपको धन का लाभ हो, भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर बनी रहे। जो भी चैनल पर पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन बटन दबाएं हर वीडियो को नोटिफिकेशन पाने के लिए। दोस्तों, यह साल का पहला suryagrahan है। साल 2023 का पहला suryagrahan 20 अप्रैल को लगने वाला है। 20 अप्रैल को बड़ी अमावस्या भी है। 20 अप्रैल के दिन सुबह सात बज के चार मिनट से दोपहर के बारह बज के उनतीस मिनट तक यह ग्रहण रहने वाला है। ग्रहण काल में किए गए प्रत्येक कार्य का विशेष महत्व होता है। दोस्तों, यह ग्रहण भारत के अंदर नहीं रहने वाला है, भारत से बाहर यह ग्रहण पड़ने वाला है। तो इस ग्रहण का सूतक आदि का विचार भारत के अंदर नहीं रहेगा, लेकिन राशियों पर इसका सीधा-सीधा प्रभाव है। मेष राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, कन्या राशि, धनु राशि, मकर और कुंभ राशि। दोस्तों, यह राशियां बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं, जिसमें से मेष राशि और सिंह राशि वालों को अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखना होगा। vaishakh amavasya है तो इस दिन दान पुण्य का विशेष महत्व है। दोस्तों, गर्भवती महिलाएं पेट पर गेरू जरूर लगाएं और अग्नि ना जलाएं जब तक ग्रहण चले, जब तक, चाहे भारत के अंदर नहीं है, लेकिन ये आपको नियम जरूर निभाना है। अमावस्या है तो दीपदान का विशेष महत्व होता है। एक पंचमुखी दीपक भगवान शिव के सामने जलाएं, भगवान शिव का अभिषेक करें गाय के दूध से। उसके बाद में बेलपत्र, समीपत्र, 11 चावल के दाने, 11 गेहूं के दाने, एक धतूरे का फल भगवान शिव को समर्पित करें और खीर का प्रसाद भगवान शिव को समर्पित करें। उसके बाद भगवान के सामने पंचमुखी दीपक जलाएं। पितरों की फोटो के सामने दीपक जलाएं। पितरों के सामने बैठ करके ओम पितृदेवताभ्यो तर्पयंतम मंत्र से उनको जल दें। उस जल को पीपल वृक्ष पर चढ़ाएं। पीपल वृक्ष पर आप मीठा चढ़ाएं और परिक्रमा करें। पितरों के नाम से दान पुण्य करें, ब्राह्मणों को भोजन कराएं, गौ माता की पूजा करें। घर के मेन दरवाजे पर और तुलसी माता के सामने और माता लक्ष्मी जी के सामने प्रदोष काल में दीपक जरूर जलाएं। vastushastra के हिसाब से भी दीपदान का महत्व तो बहुत ज़्यादा कहा गया है। दोस्तों, नदी या तालाब के किनारे दक्षिण की तरफ मुख करके एक दीपक जरूर जलाएं, आपकी सारी परेशानियां दूर होंगी।